हेलो फ्रेंड्स, आज की जो डिज़ाइन है इसे आप अपने ब्लाउज़ में भी बना सकते हैं और टॉप में भी, और इसे कुर्ती, गाउन और किसी भी ड्रेस में बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने लिया है lining अस्सी centimetre, main fabric अस्सी सेंटीमीटर और साथ ही हमने नेट फैब्रिक लिया है। ये वन मीटर लिया है हमने। आप अपनी पसंद का कोई भी नेट ले सकते हैं। सबसे पहले हमें लाइनिंग की कटिंग करना है। यहाँ हमने आगे और पीछे वाले पार्ट की मार्किंग कर ली है। लाइनिंग को हमने एक तरफ से फोल्ड किया है, जिसकी चौड़ाई हमने ली है इलेवन इंच, जो कि हमारा थर्टी सिक्स का fourth part plus two inch लिया है हमने। थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट होता है नाइन इंच, हमने यहाँ टू इंच बढ़ा के इलेवन इंच लिया है। और ब्लाउज़ की लंबाई हमने ली है साढ़े पंद्रह इंच, जो कि सिल के साढ़े चौदह इंच आएगी। आगे और पीछे वाले पार्ट सेम ही लेना है हमें। शोल्डर हमने लिया है सेवन इंच और आर्म होल हमने लिया है सिक्स इंच, जो कि शोल्डर से वन इंच तिरछे में लेते हैं। आगे के आर्म होल की गोलाई वन इंच है और पीछे के आर्म होल की गोलाई वन पॉइंट फाइव इंच है। और आगे वाले पार्ट में हमने टक्स दिया है फाइव पॉइंट फाइव इंच का और पीछे हमने दिया है फोर पॉइंट फाइव इंच का। तो इसमें दो ही टक्स देना है हमें, आगे भी और पीछे भी। अब इसकी कटिंग कर लेना है। अब ये दोनों पार्ट्स को मेन फैब्रिक पे भी कट कर लेना है। यहाँ हमने मेन फैब्रिक की कटिंग कर ली है। अब इस पर हमें नेक ड्रॉ करना है। तो यहाँ से हमें नेक की लेंथ लेना है फाइव इंच और यहाँ से हमें मार्क करना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच और पीछे वाले पार्ट पे भी सेम नेक लेना है हमें। इस तरह से दोनों पार्ट्स पे नेक बनाने के बाद मेन फैब्रिक को हमें सीधा रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग रखेंगे और ये नेक पे हमें स्टिचिंग करना है और यहाँ कमर पे दोनों पार्ट्स में। यहाँ स्टिचिंग करने के बाद स्टिचिंग के हाफ इंच अंदर से हमें नेक को कट करना है और इसको पलट लेना है। इस तरह से दोनों पार्ट्स को पलटा लेने के बाद नेक के किनारे पर और कमर के किनारे पर स्टिचिंग करना है। यहाँ हमने आगे और पीछे वाले पार्ट तैयार कर लिए हैं, साथ ही हमने ये टक्स भी दे दिए हैं। अब इसमें से हमें एक पार्ट अलग रख देना है और यहाँ पर ये नेट फैब्रिक लेना है हमें। नेट फैब्रिक को फोर लेयर में रखना है। यहाँ पर फैब्रिक के अकॉर्डिंग ट्वेंटी इंच की लेंथ यहाँ पर राउंड में मार्क करना है हमें।
और यहाँ पर हमें ये हमारा आगे वाला पार्ट रख लेना है इस पर और ये नेक की मार्किंग कर देना है और यहाँ से और यहाँ से कट कर लेना है। तो यहाँ ये नेट फैब्रिक को हम इस तरह से रखेंगे कि दोनों सीधे सीधे पार्ट इसके अंदर हो और उल्टे उल्टे बाहर की तरफ हो। ये नेक के पास से यहाँ ऊपर से हमें जॉइंट कर लेना है दोनों तरफ से और ये आगे और पीछे वाले पार्ट में भी शोल्डर अटैच कर लेना है। यहाँ हमने शोल्डर भी जॉइंट कर लिया है, साथ ही इसमें हमें स्लीव्स जॉइंट करना है। साथ ही हमने ये जो नेट की कटिंग की थी इसको यहाँ पर नेक से मिलाते हुए राउंड में अटैच कर देना है। यहाँ पर हमने स्लीव्स और नेट अटैच करने के साथ साथ हमने इस पर लेस भी लगाकर इसको डेकोरेट किया है। अब इसमें हमें फिटिंग देना है। एक साइड तो फिटिंग दे देंगे और एक साइड हुक लगाने के लिए फोल्ड करके खुला रहने देंगे जिसमें हम हुक लगा सके और ये डिज़ाइन तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछ भी सकते हैं। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.